तो guys welcome back to another video और एक स्ट्रेंज टाइप की वीडियो। हमने आज तक ये चैनल पे कभी ट्यूटोरियल नहीं बनाया, ऑल दो मेन चैनल पे मैंने काफ़ी ट्यूटोरियल्स बनाए हैं जो थोड़े बहुत बड़े स्ट्रीमर्स भी देख चुके हैं, विच आई एम ग्लैड, काफ़ी अच्छा लगता है यार, और बाकी बहुत लोग भी देखते हैं, बहुत लोग कुछ सीखते हैं। तो आज हम इस चैनल पर पहला ट्यूटोरियल बनाएंगे Phasmophobia का, जो गेम मैं बहुत खेल रहा हूँ और अभी पूरा इंडिया ही खेल रहा है, और मोस्ट ऑफ द बड़े स्ट्रीमर्स अभी Phasmophobia स्ट्रीम कर रहे हैं, खेल रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, सीखने की कोशिश कर रहे हैं। बट मैंने देखा YouTube पे एक बंदे ने ट्यूटोरियल नहीं बनाया है हिंदी में या फिर अपनी लैंग्वेज में कोई अलग भी। वैसे फॉरेन, फॉरेनर, फॉरेनर्स ने बनाया हुआ है, जैसे इंसिम तुमको पता ही होगा, जो मेरे भी इंस्पिरेशन है, जिनकी मैं इतनी वीडियोस देख चुका हूँ, चाहे मेरा 552 लेवल है और मेरा 150 घंटे का प्ले टाइम है, लेकिन मुझे मोस्टली गेम के बारे में मतलब मुझे लगता है मुझे पता है सब, लेकिन ये गेम थोड़ा एक्स्ट्राऑर्डिनरी चलता है, इसमें कुछ ना कुछ स्ट्रेंज होता ही रहता है, हर अपडेट के साथ कुछ ना कुछ नया आता है। This is one of my favourite games, मतलब हॉरर, हॉरर जॉनर में तो मेरा फेवरेट ही गेम है भाई अभी, और वैसे ओवरऑल भी मेरा टॉप 5 के अंदर आता होगा फेवरेट गेम्स में, जो मुझे खेलना बहुत पसंद है यार, मतलब मैं बहुत खेल भी रहा हूँ, तुम लोग को दिख ही रहा है। तो आज हम एक बेसिक बिगिनर गाइड बनाने वाले हैं जिसमें सारे इक्विपमेंट्स कैसे यूज़ करने हैं और मैं कैसे यूज़ करता हूँ, मेरी टिप्स एंड ट्रिक्स, मतलब मेरी ट्रिक्स कि ये चीज़ को मैं ऐसे यहाँ लगा के यूज़ करता हूँ, ऐसे साथ में ये कॉम्बोज यूज़ करता हूँ, तो वो मैं बताने वाला हूँ। सो स्टे ट्यून्ड, पूरी वीडियो देखना एंड तक, बहुत मज़ा आएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट कर देना। ये वीक में भी मैं फैस्मो काफ़ी स्ट्रीम करूँगा, आने वाले टाइम में भी बहुत करूँगा, तीन इस वीक तो शायद 3-4 बार कर खेल लूँ, बाकी देखते हैं। तो सब्सक्राइब बेल आइकन के साथ करोगे ना तो इस-, तुमको ये मिल जाएगा पार्ट से नोटिफिकेशन, और अगर यूट्यूब नहीं भेजता नोटिफिकेशन तो भाई डिस्कॉर्ड भी ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में सब है यार, डिस्क्रिप्शन में इंस्टा का लिंक भी, वहाँ भी फॉलो कर लो, मैं वहाँ भी कभी कभी स्टोरी डाल देता हूँ, वरना डिस्कॉर्ड पे भी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। So let's hop into it. Okay, चलते हैं सीधा ट्रेनिंग में चल के मैं दिखाऊंगा। टैंगलवुड लगता है ट्रेनिंग में, ये सबसे बेसिक मैप है। तुम लोग अगर बहुत ही बिगिनर हो, पहले 5 लेवल 10 लेवल भी नहीं है, अभी स्टार्ट ही किया है, पहला गेम है, टैंगलवुड पे खेलो, वही बढ़िया रहेगा तुम्हारे लिए। I guess starting में 4-5 मैप ही रहते वैसे भी। और ये सु-, ये बोलता है पूरा, ये अगर सुनना चाहो तो तुम सुन सकते हो, ठीक है, यस ओके थैंक यू। हाँ, ये 5 मिनट ये सिर्फ एमेच्योर पे मिलता है, इसमें डिफिकल्टीज हैं, तुम स्टार्ट करो एमेच्योर पे, उसके बाद धीरे धीरे फिर इंटरमीडिएट आई गेस। अब तो लेवल्स का सीन आ गया, जब मैंने शुरू किया था तो आई गेस कुछ था नहीं ऐसा कि लेवल्स के साथ अनलॉक होगा डिफिकल्टी, या था मुझे याद नहीं है। फिर इंटरमीडिएट है जिसपे तुमको 2.5 मिनट्स का टाइम मिलेगा, सेटअप टाइम अभी 5 मिनट का है। देन प्रोफेशनल है जिसपे तुमको सेटअप टाइम नहीं मिलेगा, जिसपे मैं खेलता हूँ यूजुअली। और नाइटमेयर है जिसपे मैं खेलता हूँ, मतलब समझ लो मेरे 60-40 रेशियो में प्रोफेशनल और नाइटमेयर रखता हूँ, या 70-30 में, क्योंकि नाइटमेयर पे यार 3 एविडेंस नहीं मिलते हैं। ऑल दो अब कस्टम डिफिकल्टी आ गई है तो नाइटमेयर पे हम तीस, दो एविडेंस की जगह 3 एविडेंस कर सकते हैं वो एनेबल। ऑल दो उससे मल्टीप्लायर थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन फन है काफ़ी। तो मैं बोलूँगा एमेच्योर से स्टार्ट करो तो ये ती-, ये चारों डिफिकल्टी में भी क्या डिफरेंस है मैंने बता दिया, मतलब मेजर डिफरेंस। और उसके बाद तो भाई नाइटमेयर में एक तो 2 एविडेंस मिलते हैं, उसके बाद हंट में अगर एक बंदा मर गया, तुम टीम में खेल रहे हो तो नाइटमेयर पे वो सबको पेल के चले जाएगा, उसके बाद भी अगर तुम लोग हाइडिंग स्पॉट में नहीं हो तो ठीक है। इस पे 2 ट्यूटोरियल्स तो मेरे दिमाग में है, एक ये बेसिक बिगिनर जो सब चीज़ें कैसे यूज़ करनी ये सारी, और एक दूसरा ट्यूटोरियल है मेरे दिमाग में जो मुझे गोस्ट का मोस्ट ऑफ द एविडेंसेस पता, मतलब एविडेंसेस के बिना नो एविडेंस चैलेंज करना हो तो वो भी तुम कर सकते हो, वो कस्टम डिफिकल्टी में ऑप्शन भी है। और कभी जैसे तुम नाइटमेयर खेल रहे हो, दो एविडेंस मिल के तीसरा नहीं मिल रहा, तो गोस्ट को उसकी स्पेशल एबिलिटी से पता लगाने का, मोस्ट ऑफ द गोस्ट के पास एक स्पेशल एबिलिटी है, उसका चलो हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो अभी चलते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करते हैं। कि डिफिकल्टी तो तुमको समझ पड़ी जाएगी, उसमें सब लिखा भी रहता है, और ग्रेस पीरियड भी बहुत कम रहता है। ये ग्रेस पीरियड है यही वाला, वो नाइटमेयर पे तो जीरो रहता है। प्रोफेशनल पे काफ़ी सही है, उसमें ग्रेस पीरियड जीरो रहता है, लेकिन उसमें तीन वो मिलते हैं अपने को एविडेंस, और साथ में एक हंट में कोई एक बंदा मर गया तो हंट स्टॉप हो जाएगा वहाँ पे, जो नाइटमेयर है वो सबको पेल के चला जाता है, ठीक है। मतलब higher the higher the difficulty उतना ज़्यादा मौज, ठीक है। चलो चलते हैं। तो सबसे पहले टॉर्च, और इसमें ई से तुमको करना पिकअप। हाँ भाई आवाज़ क्यों नहीं आ रही मेरे को टॉर्च की? हेलो स्पूकी गेम। चलो पहले मैं वैन, वैन खोल लेता हूँ। तो यहाँ से तुमको वैन खोलनी, राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक से नॉर्मली जो चलता है वही, और राइट क्लिक से टॉर्च चालू होती है। आवाज़ क्यों नहीं आ रही है? इतनी दबी दबी आवाज़ क्यों है मेरे भाई? हेलो, ये टॉर्च की आवाज़ बिल्कुल नहीं है। मेरे हेडफोन्स की वॉल्यूम सही है भाई, और यहाँ पे भी मैं एक बार अगर चेक कर लूँ तो मेरा ये सही सेट किया हुआ है भाई, मास्टर वॉल्यूम मेरा परफेक्ट है, बट मुझे बहुत सम पता नहीं क्यों आवाज़ कम आ रही है, वो ठीक है देखा जाएगा। तो यहाँ पे बस ये टॉर्च तुमको राइट से राइट क्लिक से ऑन करनी है, ये नॉर्मल है भाई, ये सब बताऊंगा तो गाली दोगे। एंड मैं स्टार्ट करता हूँ मेरे फेवरेट तीन आइटम्स से, E M F, torch, strong flash light और कैमरा। और ये वाली फ्लैश लाइट्स अगर तुम बिगिनर हो तो इससे खेल लो, बट जैसे ही थोड़े पैसे आ जाए या कोई एक डिसेंट लेवल का बंदा खेल रहा है तो उसको बोलो सब ऐड कर दे। और ये मत ऐड किया करो, ये तो अभी ट्रेनिंग में सब मिलता है। मैंने मेरा लोड आउट बना रखा है, अभी तो लेटेस्ट अपडेट का लोड आउट भी बना सकते हो। और तुमको क्या क्या चीज़ पे ट्यूटोरियल चाहिए वो भी बताओ, वो गोस्ट वाला भी चाहिए तो बताओ, मैं ये वीक में ट्राई करूँगा, अदरवाइज नेक्स्ट वीक में। और ये कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो कमेंट कर देना, कुछ सीखने मिला तो कमेंट कर देना, तो मैं और बना पाऊँ। थोड़ा लेंदी वीडियो होगा लेकिन हर चीज़ बताऊंगा, स्पेशली डॉट्स। भाई लोगों को डॉट्स पता ही नहीं है अभी तक, 75% लोगों को डॉट्स कैसा एविडेंस होता है पता ही नहीं है भाई, तो मैं इसीलिए बना रहा हूँ। और साथ में ये भी पैराबॉलिक माइक किसी को भी, मतलब मोस्टली लोगों को नहीं पता है क्या करता है वो, तो आज हम वही करने वाले हैं, सारा एक एक करके गो थ्रू करेंगे। हाँ तो मेरा फर्स्ट ऐसे रहता है, बस मैं ऐसे शुरू करता हूँ। आवाज़ इतनी कम क्यों है भाई? आई आई गेस कुछ तो बग हुआ है। ओके यहाँ सही हो गई। हाँ ओके, घर में आते ही आवाज़ सही। भाई बाहर बहुत सप्रेस थी। ये है टॉर्च की आवाज़। और हाँ नाइटमेयर पे तुमको ब्रेकर का स्पॉट भी नहीं दिखेगा। यहाँ पे एक मैप रहता है, मैं वो ज़रा बता दूँ तुम लोग को। और मैंने वैन से तुमको शायद गो थ्रू नहीं किया, पहले वो कर लेते हैं, मेरे को आवाज़ देखनी थी पहले। हाँ ये है एक्टिविटी चार्ट। यहाँ पे अगर एक स्ट्रेट स्पाइक फाइव तक जाता है तो एक एविडेंस उसको मान सकते हो तुम, E M F five ninety nine point nine percent होता है, बट वो गोस्ट इवेंट नहीं होना चाहिए, ना हंट होनी चाहिए, वो सिर्फ एक इंट्रैक्शन होना चाहिए, या तुम्हारा कोई फ्रेंड अंदर हो तब, या तुम बाहर हो तब भी तुमको इंट्रैक्शन मिल जाएगा अगर वेरी एक्टिव गोस्ट है तो। तो उसको तुम मान सकते हो ई एम एफ फाइव। तो बस यहाँ से ऐसे करके सीधा तुम टिक कर सकते हो। एंड ये है तुम्हारी सैनिटी स्क्रीन। अभी तो वो है क्या बोलते हैं ट्रेनिंग है तो उसमें दिख नहीं रहा, वरना यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सैनिटी दिखेगी। और प्लेयर्स भी हैं तो यहाँ पे तुमको दिख जाएगा उन सब के नाम, उनकी कितनी सैनिटी। और एवरेज सैनिटी पे गोस्ट हंट करता है।
वो गोस्ट वाली जो वीडियो बनाऊंगा ना एविडेंस वाली, उसमें बताऊंगा। कोई कोई मतलब बहुत सारे गोस्ट ऐसे हैं जो मोस्टली गोस्ट फिफ्टी परसेंट से कम पे हंट करते हैं, ये मान लो, बाकी मैं उस वीडियो में बताऊंगा। और यहाँ पे तुमको दिखेगा ब्रेकर लोकेशन, ये देखो जैसे दिख रहा है, ये तुमको एमेच्योर, इंटरमीडिएट, प्रोफेशनल पे दिख जाएगा। Not on nightmare, nightmare पे तुमको ये नहीं दिखेगा। एमेच्योर और इंटरमीडिएट पे I guess breaker on चालू होता है, क्योंकि मैं इंटरमीडिएट ज़्यादा खेला नहीं हूँ, ना ही एमेच्योर ज़्यादा खेला हूँ। मैं थोड़ा बहुत खेल के फिर मैं प्रोफेशनल पे खेलने लग गया था, तो मेरे को अच्छे से याद नहीं है। तो एमेच्योर पे तो पक्का है ब्रेकर ऑन मिलता है, इंटरमीडिएट का मेरे को पता नहीं है। प्रोफेशनल पे ब्रेकर ऑफ होता है, तुमको यहाँ से लोकेशन देख के जाना है, देन ऑन करना है। नाइटमेयर पे पूरा मैप घूम के जो ब्रेकर स्पॉट से अगर तुम बहुत खेल लोगे ना ये मैप्स, तो तुमको मैप्स याद हो जाएंगे। जैसे मुझे अभी मोस्टली छोटे मैप्स तो ऐसे याद हो गए हैं, और इवन अभी सनी मीडोज भी है वो भी मुझे थोड़ा बहुत याद हो गया कि मैं बिना लाइट के भी जस्ट वॉल को हक करके क्राउच करके ऐसे तुम चल सकते हो बिना लाइट के, उससे तुम बच सकते हो अगर तुमको याद हो जाए तो। ऐसे तुमको चार पांच ब्रेकर, तीन चार ब्रेकर स्पॉट्स रहते हैं। जैसे ये घर में एक यहाँ पे रहता है, ये गैराज में है, और ये उसमें है आई गेस, हाँ ये गैराज में है, और एक बेसमेंट में होता है। इसमें दो स्पॉट्स रहते हैं, तो उन दोनों में से कोई एक होगा अगर नाइटमेयर खेलो तो ऐसा याद रखने का टेंगलवुड में, ठीक है। तो बस, और ये है साउंड सेंसर, और साउंड सेंसर होते हैं ये sound sensor most useless thing है अभी ये गेम में, जब से ये लोग ने ऐसे अपडेट किए हैं। मैं तो ये गेम एक साल से ओन कर रहा हूँ आई गेस, मैंने पहले भी खेला है काफ़ी, लेकिन अभी रिसेंट टाइम्स में मैंने हंड्रेड आवर्स खेल लिया होगा ये अपडेट, और इस आने के पहले आने के बाद मिला। उसके पहले मैंने पचास फिफ्टी आवर्स खेला, क्योंकि इंडिया में कोई देखता ही नहीं था। मैंने काफ़ी स्ट्रीम भी किया है पहले भी, ऑल दो अभी तो लोग देख रहे हैं थोड़े, वो भी हमको तो थोड़ा सपोर्ट अभी नहीं मिल रहा है। आई होप इससे मिल जाए। मैं सोचा ट्यूटोरियल बनाए, शायद लोगों को पता चल जाए यार कैसे खेलना है, बहुत लोग देखेंगे। हाँ, तो ये साउंड सेंसर इज नथिंग, बस तुम्हें ना जैसे तुमने ये वॉल के पास साउंड सेंसर लगा दी, वही मैं तुमको दिखाता हूँ, चलो लगा के। चलो ठीक है, यहाँ पे साउंड सेंसर की रीडिंग देखी कि तुमने कौन सा वाला साउंड सेंसर कहाँ लगाया। जैसे तुम चार लगा दिए तो यहाँ पे आ जाएगी कौन से वाले पे रीडिंग आ रही है, तो तुमको पता लग सकता है कौन से रूम में, ठीक है। विच डजेंट मैटर मेरे को तो मतलब बिल्कुल भी सही नहीं लगता है। चलो चलते हैं। तो फर्स्ट ये तीन आइटम्स मेरी रहती है, और ये एक ट्यूटोरियल और ट्रेनिंग में घुस के दिखा रहा हूँ मैं, ताकि इसमें हंट भी नहीं होगा, तो मैं हड़बड़ाहट में नहीं बताऊंगा तुमको, अच्छे से बता सकता हूँ पूरा गेम। और इस पर मैं कंटेंट भी बनाने का सोच रहा हूँ, जैसे मेरी स्ट्रीम से बहुत अच्छे अच्छे मैच होते हैं, कोई एकदम खतरनाक गोश्त मिलता है। देखो ई एम एफ क्यों आता हूँ, मेरे को अचानक से दरवाजे की आवाज़ आई, ठीक है, और मैं पट से इधर घूम गया, इंस्टिंक्ट ही हो गया मेरा। अब यहाँ पे मैंने घूमा, मेरे को पता चला ये दरवाज़ा छुआ है इसने, ये वाला दरवाज़ा ओपन है, और है ना मोस्टली डोर्स रैंडमली ओपन या क्लोज रहते हैं, लेकिन जहाँ भी तुमको डोर की आवाज़ है वो हिलता हुआ दिख जाए, उसके बाद तुम ई एम एफ यहाँ पे करोगे तो तुमको पता चल जाएगा कि अच्छा इधर इंटरेक्शन था। तो यहाँ पे मुझे पता चल गया कि ये इंटरेक्शन मिल चुका है और थ्री स्टार फोटो आ गया। और फोटो हमेशा क्राउच करके लेता हूँ यूजुअली मैं, चाहे डोर्स के लूँ चाहे कर्स पोजीशन। और कर्स पोजीशन इसमें हर एक, एक और इंटरेक्शन हुआ बाय द वे, वो मेरे ख्याल से इस साइड से था, अगर हाँ ई एम एफ फाइव देखो हमको मिल गया, पहला एविडेंस अपन को मिल चुका है। एंड यहाँ पे भी मैं एक फोटो लूंगा, ये कभी कभी गलत होता है, लेकिन फिर से एक 3 स्टार इंटरेक्शन फोटो। तो मुझे पता चल गया कि ई एम एफ, अ, मिल चुका है और गोस्ट यहाँ पे या वो वाले रूम में, इन दोनों में से कोई एक जगह है, अभी भी मैं श्योर नहीं हूँ कहाँ पे है, ठीक है। तो ये ई एम एफ मैं ऐसे यूज़ करता हूँ। और ये रहा देखो ब्रेकर स्पॉट, ये न्यू ब्रेकर है, इसको खोलना है। अच्छा इस साइड खुलता है, ठीक है। यहाँ से तुमको ऑन करना रहेगा नाइटमेयर और प्रोफेशनल पे। और यहाँ पे फिर से कुछ फेंका, देखो यहाँ पे इसने कुछ, ये देखो ये फोटो फ्रेम पैक की है, तो मैं इसका ही फोटो ले लूंगा। एंड मुझे पता है ये 3 दरवाजे हैं, तो फिंगरप्रिंट थोड़ी देर तक कुछ रहते हैं, अगर फिंगरप्रिंट होगा तो। तो अभी मैं कैमरा इधर छोड़ूंगा, इसके बाद मैं मतलब टॉर्च भी छोड़ देता हूँ। उसके बाद मैं 3 चीज़ें ला पाऊँ ताकि मैं जब सोलो खेलूँ तो मुझे ईजी पड़े। तो उस वजह से मैं यहाँ पे अभी जाऊँगा। मुझे पता है एक मुझे फिंगरप्रिंट चाहिए, देखो ई एम एफ आई इधर, उसमें ई एम एफ आई भी दिखा अंदर पर। अगर अपन नहीं भी होते और ये इंटरेक्शन हुआ होता तो यहाँ पे ई एम एफ आई ऐसा दिख जाता। ये ऐसा भी सडन डाउन हो और सडन अप हो 5 तक, तो ये ई एम एफ आई हो सकता है 99.9%, ठीक है। उसके बाद मैं ले जाऊंगा जब मुझे पता है कि क्या है, एक तो फिंगरप्रिंट देखना है तो पहले मैं कैमरा लूंगा जिससे मुझे और देखनी रहती है, ठीक है। और फिंगरप्रिंट के लिए मैं यूवी लाइट लेता हूँ। मैं यूवी ये ग्लो स्टिक मैं सिर्फ सॉल्ट फुटस्टेप्स लेने के यूज़ करता हूँ। एंड मुझे एग्जैक्ट गोस्ट लोकेशन पता करना है, तो या तो मैं थर्मो ले जाऊंगा क्योंकि कोई भी रूम में घोस्ट है वहाँ पे 10 से कम रहेगा टेम्परेचर, अगर वो फ्रीजिंग घोस्ट नहीं है तो। फ्रीजिंग घोस्ट है तो माइनस में जाएगा और तुमको, अ, ब्रीथिंग भी दिख जाएगा। तो फिंगरप्रिंट भी, ये थर्मोमीटर भी मेरे को थोड़ा यूजलेस लगता है, मैं यूज़ नहीं करता हूँ क्योंकि ब्रेथ दिख जाती है और नहीं दिखी तो नहीं है फ्रीजिंग, ऐसा मान लेते हैं हम लोग, क्योंकि हम लोग थोड़ा बहुत खेल चुके हैं इस वजह से। तो मैं ले जाता हूँ स्पिरिट बॉक्स, ये मेरा गो थ्रू रहता है अगर मैं एक नॉर्मल गेम खेल रहा हूँ तो। अब इसमें कैमरा, अच्छा कैमरा मैंने तुमको कैसे उठाना बताया नहीं ना, तो वो, अ, कैमरा तुमको ई से पिक करना है, देन ऐसे ट्राइपॉड पड़ा होगा, समझ लो ई से कैमरा पिक कर लिया, देन तुमको एफ होल्ड करना है, ठीक है। एफ होल्ड करोगे तो यहाँ पे तुमको अब बन के आ जाए यार, ये थोड़ा सा है ना ग्लिच आया है लेटेस्ट अपडेट के बाद। तो यहाँ पे तुमको एफ होल्ड करना है, फिर आपको ये दिखाएगा ऐसे लग रहा है, एफ छोड़ दो उधर लग जाएगा कैमरा। तो ऐसे मैं लेके जाऊंगा और मैं यहाँ पे जो जो सस्पेक्टेड रूम्स हैं जो मेरे को लग रहा है अभी, क्योंकि उसने एक वहाँ इंटरेक्शन किया, एक यहाँ किया है एंड एक यहाँ, तो मुझे लग रहा है ये फॉयर रहेगा, ये पूरा, ये पूरा, ताकि वो पूरे में घूम के, क्योंकि, अ, this whole counts a single room या फिर लोकेशन, ठीक है। ये गेट से लेके ये वाले इंटरसेक्शन थे जहाँ पे किचन शुरू हो रहा है, ठीक है। तो मैं सब जगह की लाइट बंद करूंगा क्योंकि I want to look for orbs. और राइट क्लिक से कैमरा उठाने के बाद राइट क्लिक दबाओगे तो ये नॉर्मल है, तुम राइट क्लिक दबाओगे तो नाइट विजन हो जाएगा। नाइट विजन में यू कैन सी ऑब्स। ये और है क्या? अब यहाँ पे अभी लाइट बंद नहीं हो रही क्योंकि टीवी पे ट्यूटोरियल दिखा रहा है आपको, अब क्यों सिखा रहा है ब्रो? तो यहाँ पे मैं खड़े रह के देखूंगा, मुझे अभी तक कोई और दिख नहीं रही है। अ, ये और है क्या? हाँ आई गेस ऑर्ब देखी मैंने, मैं दिखाता हूँ ऑर्ब कैसी होती है, ध्यान से देखना एक बार। मैं, हाँ ये देखो ऑर्ब, एक, एक छोटा सा एक स्पॉट दिख रहा होगा तुमको जो ऊपर जा रहा है, वो ऑर्ब होती है। और इसमें अगर स्नोई वेदर होगा ना तुमको, ये देखो ऊपर जा रही है खिड़की के पास, अगर तुमने ध्यान से देखा हो, थोड़ा कॉन्सेंट्रेट करके देखना, नहीं तो भी मैं मार्क करके तुमको दिखा सकता हूँ। तो ये मुझे ऑर्ब मिल गई, तो ये एक है और ई एम एफ वाला गोस्ट और ऑर्ब वाला गोस्ट, ठीक है।
भाई और भी थी ना, क्योंकि इधर लाइट है तो बहुत अच्छे से नहीं दिख रहा, वरना हाँ तो इसमें क्या सीन रहता है, इसमें बाहर है ना वो स्नो वाला वेदर रहता है, तो ये ये ध्यान रखना कि स्नो ऐसे नीचे गिरती है और स्नो भी ऐसे ऑर्ब जैसी दिखेगी, बट ऑर्ब होगी तो वो ऊपर जाएगी, फ्लोट होगी तो वो ऑर्ब है, ये कभी कंफ्यूज मत होना।
अभी यार अगर अच्छे से मेरे को एक, एक मिनट यहाँ पे भाई यार लाइट भाई ये ये टीवी बंद करो यार, और कैसे दिखाऊं, ये देखो सामने दिख रही तुमको यार, अभी देखो क्लियर वो पंखे तक गई ऊपर, ये देखो बीच में घूम रही, वो जो डार्क एरिया है बीच में एक वो साइड पे जो कबॉट है उसके पास, ये रही क्लियर ऑर्ब, ये होती है ऑर्ब, ठीक है। I guess तुम लोगों को पता चल गया होगा, नहीं पता चलता है तुम कितनी बार रिवाइंड करके देख सकते हो। हाँ अब मेरा सबसे नेक्स्ट काम होता है, मेरे को दो एविडेंस मिल गए, I will go, ये राइजू और ओबाके है, राइजू फॉर फिंगरप्रिंट्स, अरे यार मैं फिंगरप्रिंट्स के लिए लेट हो गया बात, हाँ देखो फिंगरप्रिंट्स, ये वाले फिंगरप्रिंट अभी भी I guess पाँच मिनट तक रहते हैं। सो यस फर्स्ट गेम अपना सीधा डन है, यहाँ पे फिंगरप्रिंट मिल गए, सो इट्स एन ओबाके। तो ऐसे ही खेलना होता है ये गेम, और मैं बाकी सारी चीज़ें भी दिखा देता हूँ। मैं सोचा था वही एक तुमको लेके बताऊँ, ये देखो ये दरवाजा हुआ था जिसका हमने फोटो लिया, इधर भी तुमको फिंगरप्रिंट मिल गए, और ये इंटरेक्शन पे नहीं आएगा, जैसे इससे फ्रेम गिराए तो उस पर फिंगरप्रिंट नहीं मिलेगा। तो ये फिंगरप्रिंट तुमने देख लिया ना, तो आसपास मेरा कैमरा है क्या, मैंने यहीं फेंका था, लाइट जला लेता हूँ वरना मैं अंधा हो जाऊँगा। हाँ तो यहाँ पे जैसे अभी मुझे फिंगरप्रिंट अभी भी दिख रहा है तो मैं एक फ़ोटो और ले सकता हूँ, मैं बैठ के ही फोटो लेता हूँ, एग्जैक्ट वहाँ पे लिया, और अभी दिख नहीं रहा है, लेकिन अगर तुम्हारा कोई फ्रेंड है तो तुमको बोल सकते हो कि यूवी पकड़ के खड़ा रहे, तो बात के लिए अच्छा लगता है। अभी मैं स्पीड बॉक्स पूछूंगा इसके राइट आफ्टर, ये देखो वापस इसने कहीं छुआ है, जहाँ भी छुआ है वहाँ पे फिंगरप्रिंट दिया होगा। और वैसे ये ओबाके है तो नाइटमेयर पे एविडेंस एक छुपा सकता है। यहाँ पे इसने फिर से मारा सेम जगह पे, देखो फिर से आया है। अब मेरे पास अभी कैमरा नहीं, मैं दूसरा लाया नहीं, वरना मैं तो तीनों कैम पहले जितना हो सके जल्दी ला के रख देता हूँ रूम में। सो अब तो प्रॉपर मेरे को पता चलेगा क्योंकि और जो रूम में है वहीं पे घोस्ट ये फिक्स होता है भाई। तो मैं यहाँ पे भी लाइट बंद करूंगा और स्पिरिट बॉक्स अब पूछने का फायदा नहीं है। तो ये गेम तो हो चुका है डन। अब बाकी चीज़ें कैसे लगानी मैं तुमको ला के दिखा देता हूँ। सपोज ये रूम में घोस्ट है और यहाँ पे है ना बाहर यहाँ पे लिखा रहता है कि घोस्ट कहाँ पे है। ये गेम थोड़ा बग्ड शुरू हुआ है पता है, वरना तुम ट्रेनिंग में जाओगे वहाँ पे सैनिटी में जो लोडिंग दिखा रहा है वो सब नहीं दिखाएगा। तो उसमें ना तुमको लोकेशन भी दिखा देगा ट्रेनिंग में तो कि कहाँ पे घोस्ट स्पॉन हुआ है, बट हमको ढूंढना पड़ा, वो ज़्यादा अच्छा हुआ, तो तुमको शायद और अच्छे से समझ पड़ा होगा। और डॉट्स भी कैसा है मेरे को वो भी दिखाना है, तो मैं अभी तुमको कैसी चीज़ें मैं लगाता हूँ बता देता हूँ। उसके बाद है ना मैं मेरी स्ट्रीम में से क्लिप या तो कोई स्टॉक क्लिप उठा के दिखा दूंगा कि डॉट्स ऐसा दिखता है, फिर क्रूसिफिक्स ऐसा यूज़ होता है, पैरामाइक में ऐसी आवाज़ आती है। मेरी स्ट्रीम में से क्लिप्स होगी तो मैं एडिट करता हूँ, डाल के तुमको दिखा दूंगा, ठीक है। तो ये should okay, ये तो ठीक है, इसने तो कुछ बोला नहीं है ना, वरना वहाँ पे तुमको लोकेशन भी दिखा देता कि अब ये इस वाले जगह पे। अब चलो सब यहाँ पे है, अपने लिविंग रूम में है गोस्ट। अब मैं बाकी चीज़ें क्या करूँगा अगर मुझे इन सब में एविडेंस नहीं मिलता, या तो सारी चीज़ें उठा के लगा के दिखानी है तो मैं दिखा सकता हूँ। मोस्टली ये सब तो कंप्लीट हो चुका है, अपना कैमरा हो गया, ट्राईपॉड उसके लिए यूज़ करना, यूवी मैंने बता दी कैसे यूज़ करना, और ये नमक के फुटस्टेप भी मैं दिखा दूंगा। चलो तो उसके बाद मैं लेता हूँ डॉट्स।
और बुक, और ये मैं गलती से बाहर ले आया, इसको छोड़ो। और मैं एक और कैमरा हमेशा रखता हूँ, ई एम एफ तो मैं नहीं लेता। और उसके बाद ग्लो स्टिक मैं तब लेता हूँ जब उससे मैं नमक लेके जा रहा हूँ, और ये चीज़ मैं यूज़ नहीं करता। स्टिल मैं तुमको दिखा दूंगा कैसे यूज़ करना है, तो चलो दिखाई देता हूँ, क्योंकि है ना अभी क्रूसीफिक्स डाल के फ़ायदा नहीं, हंट तो होगा नहीं, वरना क्रूसीफिक्स भी मैं कैसे रखता हूँ मैं वो भी बता देता हूँ, मेरा हर बार का फिक्स है। और यूज़ कैसा होता है वो भी दिखा दूँ। अभी गोस्ट फिर से इंटरेक्शन कर रहा है, उसने ये वाला दरवाज़ा छुआ है, फिर से फिंगरप्रिंट आए होंगे, I know. जैसे देखो मैं ये वॉल के पास, ठीक है, ये लगा रहा हूँ ये, अब मैं तुमको बाहर चल के दिखाऊँ क्या होता है। हाँ तो मैं डॉट्स कैसे लगाता हूँ, मैं मैट के ऊपर कभी नहीं लगाता, पता नहीं उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ वो फुटस्टेप पड़ता है, पर मेरा हमेशा पता नहीं ऐसा मानना है कि नहीं लगाऊंगा मैं बस। और मैं बुक ऐसे लगाऊंगा, दोनों चीज़ साथ में हो, ये टेढ़ा मेढ़ा चलता है, पहले तो इसमें सीधा ही लगता था। और उसके बाद मैं कैमरा ऐसे एंगल पे लगाता हूँ कि यहाँ से मुझे एग्जैक्टली वैसे करना ही होता है कि मेरे को डॉट्स या तो मुझे यहाँ पे फेस पे दिख जाएंगे, अभी डॉट्स वाला गोस्ट नहीं तो नहीं दिखेगा। और डॉट्स होता है एक तुमको गोस्ट की परछाई दिखेगी तुम्हारी तरफ आती हुई या कहीं और जाती हुई, इसके अंदर से मूव करेगा तो ठीक है। अभी तो गोस्ट इवेंट भी नहीं होगा आई गेस ये बूथ में, तो मैं फिर से एक और ट्रेनिंग लगा के दूसरा गोस्ट आइडेंटिफाई कर सकता हूँ, लेकिन वो किया ना तो भाई एक घंटे की वीडियो बन जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ मैं ऐसे लगाता हूँ ताकि मुझे वैन में भी कैसे, मैं तुमको दिखा देता हूँ, रुक जाओ, तो मेरे को वैन में भी अच्छे से। और एक और स्पेशल ट्रिक है, मतलब ये भी मेरी सब है कि मैं आप सब साथ साथ में लगाता हूँ कैमरा ऐसे। और एक और स्पेशल है जो तुम लोग अगर स्टार्टिंग में डर लगता है, जो मुझे लगता था कभी कभी, तो मैं एक और चीज़ करता था, मैं लेता था एक और कैमरा। मैं बताता हूँ क्या करूँगा। ये देखो यहाँ पे लगा दिया है मैंने साउंड सेंसर, यहाँ पे तुमको दिख रहा है, देखो ये साउंड सेंसर कितना कवर कर रहा है। अपन ने ये दीवार पे लगाया तो ये छोटा मैप तो बेसिकली होल मैप कवर कर रहा है, लेकिन हम लोग खेल चुके तो हमको इतनी ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि कहाँ से आवाज़ आ रही है। बट इससे देखो फ़र्क भी नहीं पड़ेगा, मैंने वहाँ लगाया तो ये सिर्फ लिविंग रूम का दिखा रहा है कि लिविंग रूम से आवाज़ आ रही है। I guess यही सीन है, मैं ज़्यादा यूज़ करता ही नहीं अभी, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं। हाँ तो एक कैमरा और एक्स्ट्रा ले लो बिना ट्राईपॉड के, मैं बताता हूँ क्या करना है। और उसके बाद ये चीज़ हो गई, ये मेरी एक्स्ट्रा टिप, एक्स्ट्रा टिप है। और क्रूसीफिक्स भी बता देता हूँ, टेम्परेचर से भी चल के तुमको टेम्प्स दिखा सकता हूँ, टेम्परेचर भी सब इसमें मोस्टली चीज़ें राइट क्लिक से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पे देखना अभी टेम्परेचर देखना कैसे ड्रॉप होंगे, बाहर आ रहा है फिफ्टीन सेवनटीन, ठीक है। अभी देखना यहाँ पे गोस्ट लोकेशन है, अभी देखो सिक्स डिग्री सीधा, टेन से कम है तो यहाँ गोस्ट हो सकता है। और अगर फ्रीजिंग गोस्ट है तो स्टार्टिंग में ही फाइव से कम आएगा और बहुत जल्दी तुमको फ्रीजिंग मिल जाएगा। स्टार्टिंग के तीन मिनट के अंदर तुमको फ्रीजिंग मिल जाएगा। एंड तुम्हें फ्रीजिंग लेने के लिए सबसे पहले जाके तुमको ब्रेकर ऑन करना पड़ेगा। अगर तुम्हारा ब्रेकर ऑफ है तो घर है ना वार्मड अप ही नहीं होगा, तो पूरा घर तुमको ठंडा ही मिलेगा। और अगर फ्रीजिंग गोस्ट है तो फ्रीजिंग मिल जाएगा, वो तुमको स्टिल पता चल जाएगा, लेकिन पूरे घर में पाँच डिग्री मिलेगा, तुम कंफ्यूज हो कहाँ है। फिर तुम पहले ही स्टार्टिंग वाले रूम में लगा दिया सब कुछ तो पता चलेगा कि भाई यहाँ तो गोस्ट था ही नहीं। इसलिए पहले सबसे पहले ब्रेकर ऑन करना है, वरना तुम एज अ बिगिनर मैं भी समझ रहा हूँ तो एमेच्योर पे खेलो तो दिक्कत ही नहीं, ब्रेकर ऑन होता है तो तुम टाइम गन से शुरू कर सकते हो, मैं भी करता था। हाँ अब ये एक स्पेशल टिप है, ठीक है, ये नूब बोल लो जो भी बोल लो, लेकिन तुमको बहुत काम आएगी, मैं सही बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने जैसे ये कैमरा लाया हूँ मैं, ठीक है, अब मैंने इसको इतना क्लोज लगाया, एक मिनट ज़्यादा क्लोज हो गया ये, थोड़ा सा दूर, थोड़ा सा दूर, कि मुझे यार थोड़ा और, अबे ठीक है एक मिनट, इसको मुझे हाँ बस इतना लगाना है ताकि यहाँ पे इतना ही डिफरेंस हो और मैं बाहर बैठा हूँ जब मेरा सिर्फ लास्ट एविडेंस बचा हो कि मुझे राइटिंग चाहिए, ठीक है, और मुझे सिर्फ निकलना है, मेरे सारे ऑब्जेक्टिव्स हो चुके हैं। इसमें ऑब्जेक्टिव्स रहते हैं लेकिन अभी कुछ नहीं दिया, वो सही से लोड नहीं हुआ है भाई इसके लिए। बाकी ऑब्जेक्टिव्स के लिए मैं अलग से वीडियो बना सकता हूँ, तुम लोग बताना, वरना स्ट्रीम्स पे आओ और नॉर्मल मेरे स्ट्रीम में से अभी थोड़ी बहुत क्लिप्स या फिर मैं एक एक कोई अच्छा मैच होगा तो डाल सकता हूँ, अगर तुम लोग बोलोगे तो बताना, ऐसा कंटेंट भी चाहिए क्या। स्ट्रीम हाईलाइट्स भी हो जाएगी और बढ़िया बढ़िया मैच हो जाएंगे, एकदम खतरनाक गोस्ट भी होगा, एकदम भयंकर। तो मैं ये रखता हूँ इसके लिए ताकि मुझे यहाँ से दिख जाए कि वो राइट कर रहा है और मैं बाहर देख लूँ, राइटिंग हो गई, सीधा भाग जाऊँ मैं बाहर। तो जब स्टार्टिंग मुझे डर लगता था, मैंने ये किया हुआ है। और यहाँ पे मैं एक और चीज़ करता हूँ, अगर मुझे ईएमएफ भी नहीं मिला है एंड मैं मतलब ऐसा सोच रहा हूँ कि शायद ईएमएफ हो सकता है, तो मैं यहाँ पे ईएमएफ भी रखूँगा चालू करके, यहाँ मैं ईएमएफ रखूंगा और इधर मैं चालू कर दूंगा। और ऐसा हो तो अगर पैसा रहे, कोई ऐसा प्लेयर है, तो मैं एक और कैमरा लाके ईएमएफ के लिए स्पेशली ईएमएफ रख के ऑन करके यहाँ पे रख दूंगा। वो राइट कर रहा होगा तो यहाँ पे ईएमएफ आएगा, और अगर जैसे उसने यहाँ इंटरेक्शन किया तो यहाँ पे ईएमएफ आई तुमको दिख जाएगा और ये तुमको कैमरा में दिख जाएगा। अभी कैमरा में कैसे दिख रहा है मैं वो भी तुमको बताता हूँ। और क्रूसीफिक्स, रुक जाओ, क्रूसीफिक्स के लिए मैं एक ट्रिक यूज़ करता हूँ, उसके साथ ही दिखाता हूँ तुम लोग को। और ये सब कैसे यूज़ होता है मैं दिखा देता हूँ। डॉट्स का एविडेंस भी तुमको लास्ट में दिखाता हूँ, मेरी स्ट्रीम्स में ही मिल जाएगा, बट मेरे को थोड़ा टाइम लगेगा ढूंढने में और कुछ नहीं। हाँ तो मैं हमेशा क्रूसीफिक्स के साथ एक चीज़ करता हूँ, मैं एक कैंडल ज़रूर लूँगा और मैं दोनों, दोनों क्रूसीफिक्स साथ में लगाता हूँ, चाहे दो राउंड मार के आता हूँ। और लाइटर हाथ में ही रखता हूँ मैं, क्योंकि ये लोग ने अपडेट किया जैसे कि राइट क्लिक से देखो कैंडल जल गई, और लाइटर तुम्हारे हाथ में होना चाहिए तभी कैंडल जलेगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे गोस्ट लोकेशन के आसपास ही ये कैंडल रख दूंगा, पहले क्रूसीफिक्स रखूंगा और उसके ऊपर जस्ट मैं कैंडल रखता हूँ। अब ये इसका क्या साइंस है वो भी मैं तुमको ज़रूर बताऊंगा एक दिन, जब वो गोस्ट वाली वीडियो आएगी ना। ये रखने क्यों नहीं दे रहा भाई मेरे को। ओके ये अपडेट के बाद सही किया है, मेरे को पता नहीं था। चलो ठीक है, तो हम ये करके हम परफेक्टली टाइम कर लेंगे, ज़्यादा ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। हाँ ऐसा एकदम रहे, वरना पहले मैं क्रूसीफिक्स रख के उसके ऊपर कैंडल रखता था, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक गोस्ट है ऑनरियो, उसकी एक स्पेशल एबिलिटी है, मैं अभी बता दे रहा हूँ, वो नेक्स्ट वीडियो जब बनेगी गोस्ट एबिलिटीज का ना उसमें भी होगा। वो क्या करता है, पहले वो कैंडल बुझाए बिना गोस्ट रूम में हंट कर ही नहीं सकता वहां से, ठीक है। या तो वो बाहर जाके करेगा, अगर नाइटमेयर है तो बहुत रोम करता है गोस्ट, और एमेच्योर इंटरमीडिएट पे नेक्स्ट टू मतलब चांस ही नहीं है रोम करेगा, यही समझ लो। बाकी प्रोफेशनल पे भी बहुत रोम करता है, but less than nightmare and more than amateur and intermediate. Amateur पे तो कतई रोम ना करेगा, एक ही रूम रहेगा हमेशा, ठीक है। तो अगर वो बाहर से जाके हंट कर रहा है वो हो सकता है, वरना ऑनरियो सिर्फ कैंडल बुझा के तभी तुमको हंट कर सकता है। That's why मैं यहाँ पे क्रूसीफिक्स रखता हूँ जैसे ही, और मैं हमेशा कैंडल ऐसे ही रखता हूँ, चाहे ऑनरियो हो कि ना हो, अगर होता है तो फट से मेरे को पता चल जाता है, क्योंकि कैंडल बुझाएगा और हंट यहीं से शुरू करेगा वो, क्योंकि वो हंट करना शुरू करने वाला था तब वो कैंडल बुझाता है और उसके बाद ये हंट शुरू करते हैं। तो कैंडल बुझी और क्रूसीफिक्स सेम टाइम जला, या उसके एक दो सेकंड बाद, तीन सेकंड बाद देखो कैंडल बुझाई उसने भी, बट ये तो ऑनरियो है नहीं। तो यहाँ पे क्रूसीफिक्स वापस बुझा दी भाई जलाते, क्या जहर है भाई, आवाज़ भी आती है फूक की अगर तुमने ध्यान से सुना हो तो। तो ये क्रूसीफिक्स आधा जल जाएगा, वो आधा कैसे जलता है मैं उसका फोटो दिखा दूंगा या अभी एंड में मैं दिखा देता हूँ।
तो भाई वो मैं समझ जाऊंगा कि ऑनरो है, इसने कैंडल बुझाया और वो हंट करने की कोशिश की, बट हंट प्रिवेंट हो गई क्रूसीफिक्स की वजह से। और क्रूसीफिक्स का रेंज है 3 metres for every ghost and demon के लिए 5 मीटर है। सो डीमन के लिए बेसिकली पूरा रूम है। ये एक डीमन की, अ, समझ लो एबिलिटी, और डीमन की एक और है, वो अर्ली हंट करता है, अ, 70% के आसपास से वो हंट कर सकता है, ऐसा सीन है। वो सब मैं गोस्ट वाले में बताऊंगा, लेकिन इसमें ही बताना पड़ रहा है।
तो डीमन को टेस्ट करने के लिए वो सब मैं उसमें बता दूंगा, छोड़ो। तो अगर ये डीमन होता तो यहाँ पे वो खो-, तुम रूम में कहीं भी रखोगे बेसिकली क्रूसीफिक्स यूज हो जाएगा, क्योंकि 5 मीटर बहुत बड़ा रेंज होता है भाई, पूरा रूम आ जाएगा, ठीक है। If it is not a big map, बाकी बिग मैप का नहीं बोल रहा मैं, प्रिजन विजन में बोलो भाई यूज़ नहीं हो रहा, ऐसा नहीं है। डीमन के लिए 5 मीटर है, और I guess banshee के लिए वो उन्होंने अपडेट कर दिया, वरना बैंशी के लिए भी एक टाइम पे 5 मीटर होता था, वो मुझे पता नहीं। बाकी नॉर्मली तो 3 मीटर रहता है, मतलब मेरी नॉलेज में यही है कि बैंशी के लिए भी होता था, लेकिन अपडेट आया है तो मैं पैच नोट्स शायद मैंने पढ़ा था कि बैंशी के लिए भी 3 मीटर ही है, सिर्फ एक डीमन के लिए 5 मीटर है जो क्रूसीफिक्स यूज़ कर सकता है और उससे हंट प्रिवेंट हो जाएगा। तो 3 मीटर की रेंज, और ये देखो लाइट जलाई उसने, नूब नूब, ठीक है। तो अरे अभी हाइट पे ही फिंगरप्रिंट दिखाऊंगा यार, मैं यूं ही छोड़ के आ गया क्या यार, तुमको दिखा सकता था। वो लाइट के स्विच पे भी ऐसे एक उंगली दिखती है हल्की सी <laughs> वो शायद रहेगा बाद में तो मैं दिखा दूंगा, ठीक है। ये देखो फिर से कैंडल बुझाई, तो ये मैं ऐसे रखता हूँ, ये मेरी टिप है, ये अगर तुम यूज़ करना चाहो तो अच्छा है, अगर ऑन रे होगा तो तुमको पहले ही पता चल जाएगा, और ये याद रखना पड़ेगा थोड़ा, बट नो वरीज, मैं बैठा हूँ इधर, मेरी स्ट्रीम्स पे रेगुलरली आओ, मेरी वीडियोस देखो, you will get use to it यार। चलो बढ़िया, डॉट्स, अभी डॉट्स भी कैसे होते हुए मुझे दिखाना है। तो यहाँ पे मोस्टली सारी चीज़ हो गई, क्रूसीफिक्स कैसे रखता हूँ, थर्मामीटर, ये अभी पैराबोलिक, पैराबोलिक स्क्रीन मुझे अभी रिसेंट एक स्ट्रीम में मिली थी, वो मुझे क्लिप याद है, तो मैं वो तुमको लास्ट में सब दिखाऊंगा कैसे क्या यूज़ होता है, उसमें मैं टाइम स्टैम्प भी डाल दूंगा, क्योंकि कोई लोग सिर्फ वो देखने आएंगे, बट ऐसा मत करना प्लीज़। हाँ, तो मैं नमक लेता हूँ, उसके साथ मैं एक ये लेता हूँ, क्या बोलते हैं ये, अ, अपना पैराबोलिक, और उसके साथ एक ये यूवी। अब मेरे को कैमरा भी चाहिए तो मुझे एक और बार अंदर आना पड़ेगा। वही है, अगर ये टीम में खेलोगे तो ज़्यादा फन भी लगता है मेरे को, और सोलो भी फन है, लेकिन सोलो थोड़ा डरावना है भाई, एक एक इंटरेक्शन में इतना चिल रहेगा, अचानक दरवाजा छू के बहुत फटेगी। और गोस्ट इवेंट में तो भाई सही बता रहा हूँ, कब फर्स्ट टाइम सोलो खेलोगे ना मुंह से निकल, मतलब ठीक है। तो ये है पैरामाइक। अब पैरामाइक में गोस्ट वहाँ पे ये देखो, जैसे देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे पता चलेगा। बड़े मैप्स में पैरामाइक बहुत काम की चीज़ है। अगर तुमको एकदम हल्का सा सुनाई देगी कहीं से आवाज़ आ रही है, तुमने उसकी तरफ पॉइंट कर दिया, देखो जैसे 1.8 का रीडिंग आ रहा है, मतलब यहाँ पे गोस्ट ने कुछ इंटरेक्शन किया, तुम इस तरफ चलते जाओ चलते जाओ, तो वो कुछ 3 मिनट, 1 मिनट 1.5 मिनट देखो लाइट, लाइट जब कर रहा है noob, I guess ghost room change हुआ है मतलब। और यहाँ पे भी कुछ इंटरेक्शन तो हुआ था मेरे ख्याल से, हाँ यहाँ पे 0.6 मिला मुझे कहीं, और इसमें 0.5 से जो कम रहेगा वो कुछ नहीं, वो एम्बिएंट नॉइजेज है तो उस पर मत जाना। 0.5 से जो भी ज़्यादा है वो गोस्ट ने किया है, ऐसा समझ सकते हो पैरामाइक पे। और बैंशी करके एक गोस्ट है जिसकी एक स्पेशल एबिलिटी है, वो इसमें एक स्पेशल स्क्रीम करेगी, उतना जोर से चिल्लाएगा भाई कान फट जाएंगे, मतलब ऐसा थोड़ी क्रीपी आवाज़। और बाकी नॉर्मल गोस्ट भी इसमें बात कर सकते हैं, अगर ये करेगा तो भाई बहुत मस्त लगेगा। वो ऐसे कुछ भी विस्पर कर रहा होगा, कुछ भी वो ऐसे बोल रहा होगा, तो वो भी मैं तुमको दिखा दूंगा कैसे बोलता है, ठीक है। ये देखो, ये मैं बजा, इसने यहाँ पे एक चीज़ की है,
अब इसमें ये, और मैं तुमको वैन में भी दिखाना था ये कैसा दिखता है, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे जाऊँगा और मेरे को तुमको लाइट वाला वो दिखाना था ना, ये देखो <laughs> ये फिंगरप्रिंट है लाइट पे, अबे बंद हो, ये देखो <laughs> ये रहता है भाई, इसका भी तुम फोटो ले सकते हो, एक इंटरेक्शन एक फिंगरप्रिंट, ठीक है। यहाँ पे फिंगरप्रिंट, यहाँ पे फिंगरप्रिंट। नूब, नूब भूत है भाई, नूब, नूब प्रिंट, ठीक, ठीक है। सॉल्ट छोड़ो, अब मैं एक कैमरा लाऊंगा और ये ग्लो स्टिक पाँच मिनट में एकदम डिम हो जाएगी, तो इसको तभी जलाओ जब तुमको ज़रूरत हो उसकी। तो अभी मैं जाऊंगा, एक और ग्लो स्टिक उठाऊंगा, कैमरा उठाऊंगा और दस फोटो इसमें लेने होते हैं तुमको। परफेक्ट थ्री स्टार ज़रूरी नहीं है, टू स्टार के भी दस फोटो लोगे तुम्हारा परफेक्ट गेम होगा, बट वन स्टार फोटो लोगे तो तुम्हारा परफेक्ट गेम नहीं होगा। वन स्टार पे तुमको पैसे कम मिलेंगे। This game is all about experience and money, मतलब ई एक्स पी लेवल बढ़ाने वाला, ठीक है। बाकी एक्सपीरियंस तो ठीक है भाई। आ, तो मैं एक और यूवी लूँगा, वैसे उसका इतना जल्दी ख़त्म नहीं होगा बट स्टिल। और ये है मोशन सेंसर, ये बहुत अच्छी चीज़ है, मेरे को बहुत अच्छी लगती है भाई। ये मैं दिखाता हूँ मैं क्या करता हूँ इसका यूज़, और ये तुमको वैन में कैसे दिखा वो भी देख सकते हैं। हाँ, तो ये मोशन सेंसर ले जाता हूँ। इसका ऑब्जेक्टिव रहता है कि गोस्ट को मोशन सेंसर से डिटेक्ट करना है कि वही रूम में, detect the presence of a ghost using a motion sensor, ऐसा करके। तो अब मुझे पता चल गया इसने यहाँ इंटरेक्शन किया, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ लगाने को नहीं है ना, मैं नीचे लगा सकता हूँ बट मैं नीचे नहीं यूज़ करता हूँ। अच्छा यहाँ लगा सकता हूँ, ठीक है। खिड़की पे लगेगा क्या? तो मैं हमेशा मोशन सेंसर मैं क्राउच करके ही चलता हूँ यूजुअली गेम में, तो मैं इतनी हाइट पे लगाता हूँ कि मैं क्राउच करके नीचे से निकल जाऊँ। और मोशन सेंसर देखो अभी लगाया मैंने, अब मैं खड़े रह के जाऊँगा, ट्रिगर होगा तो पूरी लाइट करेगा रूम में, मतलब ये मेरे से ट्रिगर हुआ, ठीक है। और मेरे को पता है गोस्ट यहाँ पे ही है, देखो गोस्ट ने ट्रिगर किया, ये सामने सामने गोस्ट ने ट्रिगर किया। गोस्ट यहाँ पे कुछ मूवमेंट कर रहा है, ठीक है। अभी डॉट्स वाला गोस्ट नहीं है, वरना मोशन सेंसर ट्रिगर हुआ और सामने डॉट्स है, तुमको डॉट्स नहीं दिख रहा है और अभी कैंडल बुझाई तो मतलब समझ लो डॉट्स नहीं। और देखो मोशन सेंसर फिगर फिर से ट्रिगर हुआ, तो मैं इतनी हाइट पे लगाता हूँ कि मैं क्राउच करके जाऊँ तो मेरे से ट्रिगर ना हो। हाँ क्राउच करके तो हुआ क्या, ये गोस्ट ने क्या, मेरे को समझ नहीं पड़ा कि मैं हाँ गोस्ट ही कर रहा है भाई। मैं इतनी हाइट पे लगाता हूँ कि मैं क्राउच करके जाऊँ तो मेरे से ट्रिगर ना हो। अभी भी शायद मेरे से हो रहा है तो मैं थोड़े और ऊपर लगा दूंगा, मैं मतलब इस हाइट पे लगाता हूँ, ये मेरी ट्रिक रहती है। और ये मोस्टली इंसिम से सीखी है। ये गोस्ट कर रहा है भाई, मैं नहीं कर रहा, इतना ऊपर से हो ही नहीं सकता। ये पता नहीं है क्या बग है या क्या, इन लोग ने अपडेट में या तो चेंज किया तो मुझे नहीं पता है, तो अपडेट के बाद मैंने चेक नहीं किया। ये तो कुछ ज़्यादा हाइट हो गई। हाँ ट्रिगर हो रहा है वो भाई, ये अपडेट का चेंज किया या तो ये गोस्ट इतना एक्टिव है कि वो बार बार करे जा रहा है। अब मुझे पता नहीं है, ये मैं कहीं और लगा के भी देख सकता हूँ, वरना मैं ये ट्रिक यूज़ करता था हमेशा। ओ भाई ये तो हो रहा है मेरे से ट्रिगर, इतने इतनी हाइट पे ही नहीं होना चाहिए वैसे, हो रहा है। ओ भाई वो चेंज कर दिया, वो एक ट्रिक खत्म हो चुकी है, बट स्टिल
यूजुअली डॉट्स के आसपास लगाओ ताकि मोशन सेंसर ट्रिगर हो, तुमको डॉट्स नहीं दिखे, तो मोस्टली डॉट्स नहीं ऐसा मान लेना, सिर्फ सेवेंटी परसेंट मानना, बाकी तुम अपनी आंखों पे भरोसा रखना, ठीक है। अब मुझे पता है यहाँ पे गोस्ट है, अपन यहाँ पे जलाएंगे लाइट। ये एक दो चीज़ अपडेट के बाद नहीं आई क्योंकि मैं अपडेट के राइट बाद ये वीडियो बना रहा हूँ बाय the way. और मैंने पैच नोट्स पढ़े थे लेकिन इतने अच्छे से नहीं। ये देखो मेरे को पता है एक गोस्ट यहाँ पे थोड़ी उंगली कर रहा था तो मैं वहाँ चला गया, तो मैं एक यहाँ भी लगा। और हाँ ये भी मेरी एक टिप रहती है, जैसे रूम जहाँ पे खत्म हो रहा है, ये रूम यहाँ पे खत्म हो रहा है, यहाँ से फॉयर शुरू हो जाता है, ठीक है। तो मैं रूम की एज पे एक सॉल्ट या दो सॉल्ट के पाइल्स डालता हूँ। ये भी तुमको एफ होल्ड करके प्लेस करना है, ठीक है। और उसके बाद ये तीन, इसमें तीन पाइल्स रहते हैं, वो यूज़ कर सकते हो तुम।
तो यहाँ पे मैं एक वहाँ पे डालूंगा जिसमें पता चले कि गोस्ट रूम से बाहर जा रहा है या फिर अंदर आ रहा है, क्योंकि इसमें पैर दिखते हैं। और उसके बाद दो तो मैं डॉट्स वॉट्स के आसपास डालूँ। अब मुझे ज़्यादा डॉट्स नहीं तो मैं डॉट्स हटा दूंगा, क्योंकि ये फुटस्टेप भी ग्रीन कलर में दिखता है। अब गोस्ट ट्रेनिंग में फुटस्टेप देता है कि नहीं पता नहीं, मैं एक मिनट और वेट करूंगा, अगर देता है तो बढ़िया, नहीं तो मैं तुमको इसका भी वो वीडियो या फोटो कुछ मैं दिखा दूंगा। तो यहाँ पे अभी मैं कैमरा छोड़ दूंगा, मेरे को और कुछ अभी फोटो चाहिए नहीं। सॉल्ट पाइल में अगर गोस्ट पैर रख रहा है तो ये सिर्फ अपडेट में आया, तो वो सॉल्ट पाइल का पैर रखा हुआ फोटो भी तुम्हारा काउंट होगा एज एन इंट्रैक्शन। और ये बोर्ड भाई बहुत अच्छा, ये लोड नहीं हुआ अच्छे से, वरना यहाँ फोटो लगे आ जाएंगे। तुमने जो जो फोटो लिए हैं उसमें लिखा रहता है क्या क्या हुआ, कि ghost give give us fingerprints ऐसे करके आएगा लिख के, कि ही ओपन द डोर ऐसे सब लिख के आता है इसमें, he threw this at me ऐसे सब लिख के आता है। वो नॉर्मल गेम्स में भी तुमको पता चल जाएगा अगर मैं वीडियो वीडियो बनाता हूँ तो। ये head mounted camera another most useless thing, मेरे लोड आउट में मैं डालता ही नहीं हूँ ताकि खर्चा हो ही ना। और इसमें मेन चीज़ ये है, मरने पर तुम्हारी सारी चीज़ें चली जाएगी। और बहुत लोग मैंने देखा ये कर रहे हैं कि वो अंदर जाते हैं, जो जो चीज़ें अंदर होती है पूरा मैच खत्म हो गया, वो एक एक करके उठाने बाहर आते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस अंदर रहने दो, हम तो कभी नहीं उठाते, ठीक है। तो उससे तुमको वो वापस मिली जाती। अगर वो जिस बंदे ने बाय किए वो बंदा मर गया तब वो चीज़ कोई भी नहीं मिलेगी, वो तुम अंदर से उठाओ चाहे ना उठाओ तो कोई फर्क नहीं पड़ता, डायरेक्ट तुम्हारा मैच खत्म बंद कर दो, ठीक है। और यहाँ पे मैं जो चीज़ दिखा रहा था तुमको, जैसे देखो एक ये है, इसमें नाइट विजन पे मैं लाइट जला के आया, वरना तुमको और भी यहाँ से मैं और अच्छे से दिखा सकता था। तो ये देखो अभी भी दिख रही है, और ये जा रही, एक मिनट, ये स्नोफॉल था क्या, क्योंकि नीचे की तरफ गया था। और ये लाइट चालू है तो और नहीं दिखती यूजुअली, नहीं नहीं और नहीं होगी, ठीक है। तो ये एक कैमरा और ये दूसरा कैमरा देखो, इसमें तुमको बहुत क्लियरली दिख रहा है। लाइट बंद होगी तो नाइट विजन करके भी तुमको दिख जाएगा। यहाँ पे अगर लाल लाइट दिख गई तो ये एम एफ आई है, और यहाँ पे ये बुक पे अगर लिख रहा है तो तुमको ये पेन हिलती हुई दिख जाएगी। तो ये तुमको दो, और अगर ये <laughs> भाई ऐसा कोई गोस्ट है क्या, मेरे को एक मिनट देखना है, जो E M F book ghost writing और डॉट्स, अरे यार ऐसा कोई गोस्ट नहीं, वरना तो तुमको ये तीन एविडेंस गाड़ी में बैठे बैठे मिल सकते हैं भाई वैन के अंदर, अगर तुम अच्छे से सेटअप करते हो तो। तो ये मेरी ट्रिक थी एक तो जो मेरे को दिखानी भी थी। और इसके बाद कैंडल्स में और ऐसे क्रूसिफिक्स के साथ प्लेस करता हूँ, और कैंडल्स तो मैं और भी लगा ही देता हूँ। फिर ये सैनिटी पिल है, अगर ये देखो मैं खा पाया, यहाँ पे भी जीरो दिख रहा है लेकिन अब हंड्रेड दिख रहा है, बट गोस्ट जैसे कोई भी इंटरेक्शन कर रहा है या स्पेशल एबिलिटी वाला गोस्ट, वो अपनी एबिलिटी यूज़ करेगा, तुम्हारी सैनिटी कम होगी। वो सब मैं एक्सप्लेन करूँगा उस वीडियो में, थोड़ा टाइम लगेगा। तो अगर ये वीक चाहिए तो मुझे कल से ही बनाना शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि उसमें धीरे धीरे करके थोड़े थोड़े पार्ट्स में बनाऊंगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ याद रखनी पड़ेगी उसमें। तो ये सैनिटी पिल तुम्हारी हर डिफिकल्टी पे कुछ ना कुछ रिस्टोर करती है। जैसे मुझे प्रोफेशनल पे पता है आई गेस फोर्टी परसेंट है, प्रोफेशनल पे नहीं, प्रोफेशनल पे ट्वेंटी फाइव परसेंट है, एमेच्योर पे फोर्टी परसेंट है, और नाइटमेयर पे ट्वेंटी है। ये थोड़े तुम नंबर्स देख लेना, मुझे अच्छे से याद नहीं है। तो एक पिल उतना रिस्टोर करती है, तो चार खा लोगे तो प्रोफेशनल पे आई गेस हंड्रेड हो जाता है जीरो से। और ये तुम्हारा हंट होगा तब तुम छुप रहे हो, हार्ट बीट सुनाई देगी, मतलब उससे शायद फ़र्क नहीं पड़ता। मेनली गोस्ट इवेंट और अंधेरे में रहने से सैनिटी कम होती है, और गोस्ट अपनी स्पेशल एबिलिटी यूज़ करेगा तो उससे। और एक और हैक है भाई, वो बड़े मैप्स के लिए, वो अभी थोड़े दिन में शायद एक वीडियो आएगी। मैंने एक मेरे दोस्त के साथ डबल प्लेयर में सनी मीडोज, जो अभी सबसे बड़ा मैप है Phasmophobia में, वो हमने डबल प्लेयर में कंप्लीट किया था with seven three star photos I guess, और एकदम परफेक्टली गोस्ट भी डिटेक्ट किया था। मैं गोस्ट नहीं बता रहा वरना तुम्हें स्पॉइल हो जाएगा, देखना वो वीडियो शायद आती है तो। तो उसमें मैंने वो हैक यूज़ किया था कि अगर तुम्हारा कोई फ्रेंड है साथ में और उसकी सैनिटी फुल है, क्योंकि गोस्ट एवरेज पे हंट करता है, तो उसको बोलो कैंडल जला और हाथ में रख ले। कैंडल जब तक तुम्हारे हाथ में पूरा अंधेरा हो पूरे मैप में, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम्हारी सैनिटी कम होएगी नहीं। और अगर फिर गोस्ट इवेंट कर रहा है, और मोशन सेंसर, ये मोशन सेंसर की आवाज़ थी बाय the way, जो वैन वालों को ही सुनाई देगी सिर्फ ये कि मोशन सेंसर गोस्ट ने ट्रिगर किया है, ठीक है। हाँ तो मैं ये बोल रहा था, हाँ तो कैंडल उसको दे दो जला के, चुप हो जाए यार। हाँ तो गोस्ट इवेंट नहीं हो रहा तब तक तुम्हारी सैनिटी कम नहीं होगी। कैंडल तुम्हारे हाथ में तो हंड्रेड की हंड्रेड रहेगी, या एक दो एक दो कम होगी, नाइन्टी फाइव नाइन्टी एट होगी बस। बाकी कैंडल हमेशा लेकिन जलती रहनी चाहिए। गोस्ट बुझा रहा है फिर तुम थोड़े टाइम बाद ऑन करो तो कम हो जाएगी, फिर मुझे मत बोलना। तो कैंडल एक बहुत बढ़िया चीज़ है, तो कैंडल हाथ में रखनी है। और Crucifix का भी मैं बताना भूल गया, Crucifix लोग सोचते हैं हाथ में पकड़ लिया गोस्ट मेरे को नहीं मारेगा, Crucifix से सिर्फ गोस्ट हंट प्रिवेंट होता है। तुम लोग भाई उसको मतलब ये नहीं कर सकते कि मेरे हाथ में गोस्ट हंट कर रहा है मेरे को नहीं मारेगा वो चला जाएगा देख के, ऐसा कुछ नहीं है। और Crucifix हाथ में भी यूज़ हो जाता है, लेकिन इट्स नॉट आइडियल. तुमको ये कैसे पता कि गोस्ट तुम्हारे तीन मीटर डिस्टेंस में और हंट शुरू करने वाला है, तो हाथ में यूज़ हो गया। Crucifix आधा जल जाता है और Crucifix के दो यूज़ होते हैं बाय द वे, मुझे जैसे याद आ रहा है मैं बता रहा हूँ। और ये हेड माउंटेड कैम, अगर ये तुम्हारा कोई टीममेट है तो काम का है, और वैसे नहीं लेना। अगर राइजू हुआ ना वहीं पटक के पील देगा। राइजू एक गोस्ट है जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट से बहुत चिढ़ता है या समझ लो अट्रैक्ट होता है। तो ये देखो हेड माउंटेड कैम, ये मेरे सर पे लगा, ये गोप्रो है भाई, और इसको तुम रिमूव भी नहीं कर सकते आई गेस. ओ अब अब ये भी अपडेट के बाद आया भाई, वापस होल्ड करके तुम रख के जा सकते हो, तो यूज़ कर सकते हो, शायद कभी ज़रूरत पड़ जाए, पता चले तुम श्योर हो दो एविडेंस मिल गए और तुमको पता है कि राइजू नहीं है तो ले लो, तो तुम्हारे फ्रेंड देख सकते हैं कि कहीं डॉट्स दिख गया एकदम सरप्राइजिंग, या फिर कहीं पे और दिख गई। ये अच्छी चीज़ है, मैं यूज़ नहीं करता लेकिन अब मैं ऐड करने लगूंगा ये। तो आई गेस मैंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी है। अब जो जो चीज़ दिखाना रह गई है कि कैसे कैसे यूज़ होती है उसकी मैं तुमको क्लिप्स दिखाऊंगा। अरे स्मज स्टिक रे भाई, स्मज स्टिक की मैं क्लिप दिखा दूंगा। स्मज स्टिक के साथ तुमको लाइटर ज़रूर चाहिए, ठीक है। और स्मज स्टिक में तो कोई ट्रिक नहीं है ज़्यादा। तो तुमको एक ऑब्जेक्टिव रहेगा, cleanse the area with a smudge stick, ghost का जो एरिया होगा वो, ऐसा कुछ ऑब्जेक्टिव रहता है, ऐसा कुछ मतलब वही रहता है। अबे नमक पे चल दिया यार, ये सब जगह चल दिया। अबे मेरे को लगा नहीं चलेगा यार, मैं फुटस्टेप तुमको यहीं दिखा रहा। चलो कोई नहीं, मैं वीडियो दिखा दूंगा। नो वरीज। तो ये जैसे ये क्लेंस का होगा, मेरे को पता है यहाँ गोस्ट है, मैंने राइट क्लिक किया, ये स्मज स्टिक जल गई, बस ये जल गई। और स्मज स्टिक जलाने के बाद गोस्ट नाइन्टी सेकेंड तक हंट नहीं कर सकता। वो मैं गोस्ट वाली वीडियो में बताऊंगा क्योंकि मुझे अच्छे से एक बार रिकॉल करना पड़ेगा। कोई अलग, कोई नॉर्मल गोस्ट और स्पिरिट होगा तो वो वन, वन एटी सेकेंड तक हंट नहीं कर सकता कि स्पिरिट की वो एबिलिटी है।
और बाकी डीमन सिक्सटी सेकंड के बाद हंट कर सकता है। तो मेरे ख्याल से नाइन्टी या वन ट्वेंटी सेकंड है, तब तक वो गोस्ट हंट नहीं करेगा, तुम अंदर रहोगे तो भी, चाहे तुम्हारी सैनिटी जीरो हो, अगर वो अच्छे से क्लेंस हुआ है तो। तुम कोई और रूम में करके आए तो मत बोलना। और फिर स्मज स्टिक रखनी है तुमको हाथ में एक और टाइम के लिए, जब तुम लास्ट में गोस्ट फोटो हंट में लेने जा रहे हो। और गोस्ट फोटो लेने की सबसे मेन चीज़ कि तुम हंट में मत लो, जितना हो सके थोड़ा टाइम स्पेंड करो अंदर, तो गोस्ट अभी तो इवेंट नहीं करेगा, वरना डायरेक्ट इवेंट करेगा, तुम्हारे सामने दिखेगा। कोई स्टैंडिंग इवेंट होते हैं वहाँ पे, सिंगिंग इवेंट होते हैं, तो तुम फटाक से जाओ, कैमरा उठाओ और उसका फोटो ले लो, उससे तुमको थ्री स्टार फोटो मिलेगा। और परफेक्ट गेम के लिए तुमको एक गोस्ट फोटो थ्री स्टार या टू स्टार और एक कर्स पोजीशन, और एक कर्स पोजीशन भी मैं दिखा देता हूँ। मैं कैमरा लाया था ना अंदर, हाँ कर्स पोजीशन इसमें हर मैप में अलग अलग स्पॉट्स है, कर्स पोजीशन कहाँ रहते हैं। और ये कार की अगर पीछे वो गोस्ट गैराज में होगा तो वो गाड़ी का वो बजता है ना, जैसे कोई सस्पिशियसली दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रहा है तो वो टे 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 वो शुरू कर देगा, तो ये उठा के तुम वहाँ जाके बंद कर सकते हो। ये बोन, हाँ मैं भी बता ही रहा था भाई, तो बोन का भी तुमको एक परफेक्ट थ्री स्टार फोटो लेना है। और बैट के लिए अगर फोटो, मैं तो यही बोलूँगा तभी थ्री स्टार आने का ज़्यादा चांस है। मैं सारे फोटो क्राउच करके ले, मैं खेलता ही गेम क्राउच करके हूँ मोस्टली। बस ये देखो प्रॉपर थ्री स्टार फोटो आया है मेरा, एकदम परफेक्ट। और यहाँ पे मैंने बोन उठा ली, बोन पिकअप कर लो, वो एक बोन एविडेंस, उसके भी तुमको दस डॉलर मिलता है आई गेस। कर्स पोजीशन के इस मैप में क्या क्या लोकेशन है मैं वो तुमको बता सकता हूँ, वो हर मैप के लिए अलग भी वीडियो बना सकता हूँ मैं। यहाँ पे एक रहता है म्यूजिक बॉक्स जो नहीं है, अब ट्रेनिंग में रहेगा कर्स पोजीशन, ओके। यहाँ पे एक मिरर रहता है, हॉन्टेड मिरर, जो नहीं है। कर्स पोजीशन भी एक्सप्लेन करना है तो बता देना, मैं वो भी बना दूंगा, मेरे ख्याल से वो लोगों को पता रहते हैं। और फिर यहाँ पे मेरे को लाइट की इतनी ज़रूरत नहीं रहती है, बट तुमको दिखेगा नहीं। यहाँ पे रहती है वूडू डॉल जिसमें पिन्स रहेगी, वो सब मैं एक्सप्लेन करने के लिए एक अलग वीडियो बना सकता हूँ इफ़ यू गाइज वांट. इसके बाद ये नीचे, इसमें यहाँ होता है लाइट बटन, नीचे बाकी दो चीज़ रहती है, होना तो चाहिए मेरे ख्याल से कर्स पोजीशन। अच्छा ट्रेनिंग में कर्स पोजीशन नहीं, यहाँ पे वीजा बोर्ड रहता है जो बोर्ड पे तुम क्वेश्चन पूछ सकते हो। यहाँ पे समनिंग सर्कल रहता है, पांच कैंडल्स जलाओगे तो गोस्ट बीच में समन हो जाएगा। फिर अगर तुमको हंट में फोटो लेना है, यहाँ लो फोटो लो, सीधा जाके हाइडिंग स्पॉट। और गोस्ट जब तुमको हंट कर रहा है, ऑल दो वो तुम्हारे मुंह पे है, ठीक है, अगर तुम्हारे हाथ में स्मज स्टिक है तो तुमने ऐसे स्मज जलाई, तुम उसके थ्रू भी जा सकते हो। नेक्स्ट छः सेकंड तक वो तुमको नहीं मार सकता है, क्योंकि बेसिकली भाई गेम फ्रीज हो गया था, हाँ बेसिकली वो अंधा हो जाएगा समझ लो। और उसके बाद बस उसको स्मज किया, ये आओ और इधर बंद कर दो। और फर्स्ट रूल ऑफ phasmophobia, तुमको छोटे मैप्स में स्पेशली क्लोसेट्स में या लॉकर में तुमको ये दरवाज़ा होल्ड करना है। तुम और है ना, मैं सारे घर में घूम लेता हूँ, हाइडिंग स्पॉट्स देख लेता हूँ, और मैं इतना सा दरवाज़ा खुला रखता हूँ ताकि मैं यहाँ पे मेरे को गोस्ट आ रहा है और मेरे को देख लिया यहाँ पे मुंह पे, मैंने उसको स्मज किया और मेरे दोस्त ने फोटो लिया है जो भी, फिर हम यहाँ घुसते हैं और यहाँ पे ऐसे दरवाजा पकड़े ऐसे बंद। और ये तुमको होल्ड रखना है, तुम्हारा माउस का बटन क्लिक्ड रहना चाहिए, क्योंकि गोस्ट ये खोलेगा तो तुम्हारा अगर क्लिक्ड होगा, जैसे गोस्ट ने खोला तुम ऐसे पट से बंद कर लोगे, तो जैसे ही गोस्ट तुम्हारे पास से आ रहा है तो तुम ऐसे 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 भी कर सकते हो, ऐसे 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 ऐसे, ताकि ये बंद ही रहेगा। तो और नहीं भी रहता, छूट भी जाता है तो कोई गोस्ट खोलता है तो पट से बंद।
ये तुमको करना रहेगा। और हाइडिंग स्पॉट्स बहुत ज़रूरी है, ये गेम बिना हाइडिंग के नहीं खेल सकते तुम लोग। तो I guess that's it for this part. I guess मैंने सब कुछ बता दिया है, और कुछ रह गया तो बताना, उसके लिए मैं एक अलग से शॉर्ट या फिर इसका एक एक्सटेंडेड वीडियो भाई थर्टी, थर्टी फाइव प्लस मिनट्स का वीडियो हो चुका है, लेकिन मैं डाल रहा हूँ भाई ट्यूटोरियल। जो बंदा है पूरी वीडियो देख लिया उसको बेसिक्स एटलीस्ट गेम के पता चल जाने चाहिए। अब मेरे से कुछ गलती हुई तो पता नहीं भाई यार, मेरे को जितना मेरी नॉलेज में था मैंने वो सब बता दिया है। गोस्ट टाइप में गोस्ट के क्या है, वो है बिना एविडेंस के पता लगाने की एबिलिटीज़, वो सब मैं बता सकता हूँ। कर्स पोजीशन कैसे यूज़ करना है, वो हर मैप में कौन सी कौन सी जगह पे कर्स पोजीशंस रहते हैं, वो इसकी एक अलग वीडियो बन सकती है। या कर्स पोजीशन कैसे यूज़ करना है उसमें मैं दिखा सकता हूँ, बट हर मैप में जाके दिखाऊंगा तो पागल हो जाऊंगा मैं, तो इसलिए उसके लिए अलग अलग वीडियो बनेगी। तो समझ लो अगर मुझे इस पर अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो लॉन्ग टाइम phasmophobia कंटेंट आने वाले हैं। बस इतने सारे ट्यूटोरियल्स हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया गेम्स होते हैं हमारे स्ट्रीम पे, और अगर तुम स्ट्रीम पे भी नहीं आते तो ज़रूर आना। एंड मेनली डॉट्स, पैरामाइक, और तुम लोग को क्या चीज़ नहीं पता थी जो तुमको इससे सीखने मिली और मेरी कौन सी ट्रिक सबसे अच्छी लगी, वो ज़रूर करना कमेंट्स में। अब मैं एक एक करके वो सारी क्लिप रोल कर रहा हूँ जहाँ पे तुमको वो डॉट्स दिखेगा, एक पैरामाइक दिखेगा, और ये तुमको जलता हुआ दिखेगा, क्रूसिफिक्स, क्रूसिफिक्स जला हुआ दिखेगा, जलता हुआ तो बहुत रेयर है, और स्मज स्टिक यूज, यूज करते हुए दिखेगा हंट में से बचने के लिए। मेरी क्लिप्स होगी यूजुअली, नहीं तो कोई स्टॉक क्लिप होगी तो मैं क्रेडिट्स दे दूंगा, वो दिक्कत नहीं है। यूजुअली मेरी क्लिप्स मिल जाएगी। और I guess कोई चीज़ मुझे दिखानी रहती नहीं है। स्पिरिट बॉक्स का एविडेंस कैसा मिलता है उसका भी मैं एक क्लिप डाल दूंगा। और हाँ, स्पिरिट बॉक्स यूज़ कैसे करना मैंने बताया नहीं ना तुम लोग को शायद, बाकी सब चीज़ तो मैंने ऑन करके भी दिखाई है, होपफुली कुछ भूल नहीं रहा। स्पिरिट बॉक्स बस तुमको लेके जाना है और उसके बाद राइट क्लिक से ऑन होता है, जैसे राइट क्लिक में ये ऑन हो गया भाई, आवाज़ वहाँ पे बहुत बग्ड है। और गोस्ट रूम की लाइट्स बंद होनी चाहिए, बाकी तुम्हारी टॉर्च अगर चालू तो चलेगा। तो देखो जैसे अभी मेरे पास टॉर्च है ही नहीं, अब यहाँ पे गोस्ट है लेकिन वो एक स्पिरिट बॉक्स एविडेंस वाला गोस्ट नहीं है, तो अभी ये जवाब नहीं देगा। अदरवाइज क्वेश्चंस रहते हैं, जैसे ये बी दबा के पुश टू टॉक है, इसमें मैं पुश टू टॉक रखता हूँ, तो पुश टू टॉक यूजुअली सब पुश टू टॉक ही रखना। ओपन माइक में अगर तुम्हारा माइक थोड़ा भी ऐसे आवाज़ कर दिया तुम हाइडिंग स्पॉट में, गोस्ट बोलेगा चला जा, पहल के चला जाएगा मतलब सीधा। तो यहाँ पे बी होल्ड करके तुम क्वेश्चन पूछ सकते हो, where are you, are you here. हाँ देखो ये मैं एक्स आने का वेट कर रहा था, एक्स आया मतलब तुम्हारी गेम में आवाज़ जा रही है माइक में, उससे माइक बहुत बग होता है, तो तुमको ऑडियो में जाके यहाँ पे तुम्हारा माइक सिलेक्ट करना पड़ेगा और ये सब तुम देख लेना अपने हिसाब से, जो पुश टू टॉक रखना है और सेंसिटिविटी क्या रखनी है। मेरा माइक तो ठीक ठाक है, काफ़ी डिसेंट है, तो मेरे को ज़्यादा दिक्कत नहीं, वरना तुमको मैंने भी तब भी फुल रखी है, वो फुल ही रखना। बट अगर तुम्हारा माइक बिल्कुल आवाज़ नहीं रहता तो उसको लो कर देना, हाँ सेंसिटिविटी को और ये सबको, जो नॉइज़ रिडक्शन सप्रेशन है जो भी। तो यहाँ पे बी दबा के तुम बोल सकते हो where are you, are you here, how old are you, are you French, are you pizza, मतलब आर यू से जो शुरू होता है ना मोस्टली सब पे रिप्लाई करते थे। फ्रेंच पिज्ज़ा ऐसे स्पेशली कोई, वैसे फ्रेंच शायद एक स्पेशली क्वेश्चन है इसमें, बट ठीक है।
Are you here, where are you, इतने में ही काम हो जाता है। अगर स्पिरिट और स्पिरिट बॉक्स तुमको चलते चलते पूछना है पूरे गोस्ट रूम में, where are you, are you here, are you close, where are you, are you here, are you close, ऐसे करके स्पैम कर देना है। तो अब यहाँ पे एक्स बन के आएगा, मतलब तुम्हारी आवाज़ आ रही है और गोस्ट रिप्लाई करना नहीं चाहता है। और अगर गोस्ट रिप्लाई करेगा तो ये साइड में गोस्ट का साइन दिख रहा है, वो डार्क हो जाएगा, जैसा एक्स डार्क हो रहा था। अब एक्स साले तो सही से चलना, आप बीच बीच में दिखाता है, कभी नहीं दिखाता है, वो काफ़ी रैंडम है। और हाँ देखो आया कि गोस्ट रिप्लाई नहीं कर रहा है, मतलब तुम्हारी आवाज़ जा रही है, और गोस्ट ये स्पिरिट बॉक्स वाला नहीं है मोस्टली, फिर मान लेना। और ये गोस्ट जो दिख रहा है वो भी ऐसा एक्स जैसा ब्लैक हो जाएगा, ताकि तुमको ये देखो वापस बजा साले दिखा मतलब एक्स। और ये जो आवाज़ है ये push to talk on off की है, ये दबाया तो पुश टू टॉक ऑन हुआ, ये छोड़ दिया तो ऑफ हुआ, तो दबा के रखोगे तब तुमको बोलना है, ठीक है। तो बी है इसके लिए। और ये गोस्ट वाला साइन अगर वो चल रहा है और अगर तुम्हारा आवाज़ म्यूटेड है, तुमको सुना ही नहीं दिया, बट वो गोस्ट वाला अगर तुमको हिलता हुआ दिखा तो उसने जवाब दिया है, मतलब हिलता हुआ नहीं, वो ब्लैक दिखा एकदम बढ़िया फोकस्ड, तो गोस्ट ने जवाब दिया है। Not at the time of hunt, but at the time of hunt और तुम्हारा माइक भी अंदर पुश टू टॉक नहीं ऑन हो, क्योंकि हंट के टाइम भी गोस्ट रिप्लाई करता है, बट वो बहुत रिस्की है, तुमको तीन मीटर के रेंज में रहना है तब पूछ सकते हो। और तीन और ghost I guess one point five metre के रेंज में तुमको मार सकता है, मतलब मैं यहाँ खड़ा हूँ वन मीटर के रेंज में, पता नहीं गोस्ट से ज़्यादा क्लोज रहोगे तो मार देगा वहाँ से दूर से, थोड़ा सा दूर डिस्टेंस में मार सकता है। तो
हंट और जैसे ही स्पिरिट बॉक्स के लिए एक और स्पेशल ट्रिक जो मैं यूज़ करता हूँ, जैसे गोस्ट यहाँ पे हंट कर रहा है, सिंगिंग मतलब इवेंट कर रहा है, सिंगिंग इवेंट या कुछ भी, वो एकदम शेडी सा इवेंट हो रहा है, वो उसकी भी मैं शायद एक दो वीडियो मतलब लास्ट में एक दो क्लिप डाल दूंगा, उसमें मैं टाइम स्टैम्प भी डाल दूंगा नीचे। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे गोस्ट का वो चल रहा है, तो मैं यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे मैं पूछूंगा where are you, are you here, तो वो इवेंट के टाइम वो मेरे को जवाब दे देगा। तो अगर तुमको लग रहा है स्पिरिट बॉक्स डाउटफुल है तो ये तुम पक्का यूज़ कर सकते हो, इससे मोस्टली हो जाएगा। और अगर तुमको पता है कोई ऐसा गोस्ट है, जैसे डियो करके गोस्ट है, डियोजन, हम लोग उसको डियो बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म, डियोजन अगर हंट कर रहा है, वो उसका क्या है, वो, वो one of the most fastest ghost है, लेकिन वो तुम्हारे पास आएगा तो तुम लोग मतलब वो एकदम स्लो हो जाएगा, बहुत स्लो, मतलब तुम्हारी स्पीड का भी थर्टी परसेंट होगा या फिफ्टी परसेंट मेरे का थर्टी परसेंट होगा I guess, बहुत स्लो, ताकि तुम आराम से उसको लूप कर सकते हो। तो अगर मुझे पता है डियो है तो वो मेरी तरफ भाग के आ रहा है एकदम फुल स्पीड में, तो वो अगर वहाँ से स्लो होगा तो मुझे पता चल जाएगा वैसे डियो और सारे एविडेंस मिल गए तो, तो पक्का है, वरना नो एविडेंस है तो थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि थे भी उसके जितनी या उससे थोड़ी और फास्ट है थे वैसे। नहीं I guess do वो स्पीड का मैं सब गोस्ट में बताऊंगा यार तुम लोग को थोड़ा अच्छे से रिकॉल करके। तो तुम उसको भी पूछ सकते हो हंट के टाइम भी, where are you, are you here, तो वो तुमको जवाब दे सकता है। Hold, how old are you नहीं पूछ सकते, are you old, are you, are you वाले जो भी पूछ सकते हो, मतलब यार ठीक है, ये देखो हो रहा है अभी कि मतलब गोस्ट नहीं जवाब दे रहा और तेरी आवाज़ जा रही है बेटे। तो स्पिरिट बॉक्स के लिए ये टिप थी मेरे लिए। I guess that's it for this video. मेरा गला दुख चुका है, I am talking from straight forty minutes. मेरे ख्याल से किसी ने पूरी वीडियो देखी नहीं होगी, बट जिनको गेम सीखना था वो डेफिनेटली देखेंगे।
और बाकी मैं लास्ट में अभी डॉट स्पिरिट बॉक्स, क्रूसिफिक्स और स्मज स्टिक का एक एक वीडियो डाल दूंगा ताकि तुम लोग को पता चल जाए कैसे ये चीज़ यूज़ हो रही है। मैंने मोस्टली तो दिखा दिया यूज़ करके। और एक फुल फुट स्टेप का भी मेरे को याद है, अभी मैं लिख लूँगा, मैं एडिट करते टाइम वो लास्ट में डाल दूंगा, अदरवाइज मैं मेरा वॉइस ओवर ही दे दूंगा और कैमरा भी लगा के दिखा भी सकता हूँ, ठीक है। So that's it for this, for this part right now. अभी उसके बाद बस राइट आफ्टर दिस तुमको क्लिप्स दिखेगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट कर देना। अगर मेरा वॉइस ओवर रहा तो मैं उसमें फिर से लास्ट में बोलूंगा क्योंकि तुम करते ऐसे ही नहीं हो। चलो ठीक है, सी you in are streams, मजे करेंगे, बाय बाय। अभी वो देखो पटाख से डॉट्स मेन, मेरे को पता है बहुत लोग सीधे यहाँ पे स्किप करके आएंगे। देखो देखो कोई नहीं यार, मतलब क्या बोलूँ, पूरी देख लो यार, समझ जाओगे गेम। अरे एक मिनट, चले गए थे क्या? तो मैंने वो तो किया नहीं कि वो उससे वापस वैन बंद करना है तुमको, ओबाके टिक करके हमने पहले ही रखा था, वैन बंद किया। उसके बाद तुमको यहाँ पे एक पूरा रिपोर्ट दिखेगा, डिटेल्ड स्टेटिस्टिक्स भी देख सकते हो तुम लोग, गेम समरी है और कॉन्ट्रैक्ट पेमेंट, ये सारा ऑब्जेक्टिव थे जो वहाँ लोड नहीं हो रहे थे भाई, पता नहीं क्या ग्लिच है यार। Prevent the ghost from hunting with a crucifix, ये क्रूसिफिक्स वाला ऑब्जेक्टिव बहुत टफ होता है, कभी कभी क्रूसिफिक्स यूज होता ही नहीं, जैसे कि मैंने बताया। डीमन है तो फॉर श्योर crucifix 99% use हो ही जाना है, फॉर श्योर 99, ठीक है। और क्लेंस करना था वो मुझे पता, मतलब तुमको दिखाने में हो गया, मैंने जाके वो गोस्ट के रूम में स्मज स्टिक जलाई तो उससे क्लेंज हो गया, बोन एविडेंस मिल गया, फोटोज का भी जीरो दिखा रहा है, वरना अपने ने 7 फोटो परफेक्टली, और भी मैं 3 ले लेता, 10 पूरे हो जाते अगर इसमें कर्स पोजीशन और गोस्ट दिख जाता तो। और इंटरेक्शन फिंगरप्रिंट, मतलब एक बोन, एक कर्स पोजीशन, एक गोस्ट फोटो, बाकी तुम इंटरेक्शन, फिंगरप्रिंट्स और फुटस्टेप से फोटो भर सकते हो, और जैसे कोई जा रहा है, हाँ ठीक है। तो ऐसा दिखता है कुछ, ये सारे थे। और have a member of your team witness a ghost event, training में गोस्ट इवेंट नहीं होता है। एंड डिटेल स्टेटिस्टिक्स में तुमको दिख जाएगा कितने मीटर चले, 1893.2 मीटर्स, मतलब वन किलोमीटर, टू किलोमीटर्स के आसपास हो गया आई गेस, है ना। सैनिटी गेन 15% और सैनिटी लॉस 22%। अबे मैंने पिल खाई थी उसे 15%, ये मेरे को समझ नहीं पड़ा क्या बोल रहा है ये। ठीक है, पिल का मैं भी वो बता दूंगा लास्ट में तुमको या तो यार, क्योंकि मेरे को अच्छे से याद नहीं है, अब अभी मैं दिखा सकता हूँ, रुक जाओ। और यहाँ पे total time in ghost room, ghost room में बैठे थे 13 मिनट तक। एक और गोस्ट है जिसके गोस्ट रूम में बैठने से वो वीक हो जाती है, वो सब अपन वो गोस्ट वाली वीडियो में बात करेंगे। वो नो एविडेंस में वो तुम उसका वो भी एक एबिलिटी है, वो तुम पता लगा सकते हो। और बिना टाइम स्पेंड किए वो सबसे डेंजरस गोस्ट है, थे की बात कर रहा हूँ मैं, सबसे फास्ट भगता है वो, वैसे मोरो ही है सबसे फास्ट, वो सब मैं बाद में बात करूँगा, छोड़ो यार, मैं से रुका ही नहीं जाता यार। और तो टाइम इन लाइट 33 मिनट्स हम लाइट के सामने रहे थे, टाइम इन डार्क 6 मिनट सब बंद करके अंधेरे में। टोटल टाइम इन्वेस्टिगेटिंग 39 39, बहुत बढ़िया, 36 36। और गोस्ट ने कितना ट्रैवल किया, गोस्ट भी 1.229, मतलब एक, एक सवा किलोमीटर चला है, बट हमको दिखा नहीं, वो डॉट्स में दिख जाता अगर डॉट्स गोस्ट होता तो, मतलब इतना रोम किया। और 56 इंटरेक्शंस है भाई साहब, वेरी एक्टिव गोस्ट। नाइटमेयर पे ये 100 प्लस भी चला जाएगा, ठीक है, इतनी देर में। फेवरेट रूम चेंजेस इसमें 0 है क्योंकि होगा ही नहीं। एबिलिटीज यूज, 4 बार उसने अपनी एबिलिटी यूज की ओबाके ने। सबसे पहली बार इसने फिर फिंगरप्रिंट नहीं छोड़े होंगे जो हमने इंटरेक्शन एक मिस किया था उसमें, क्योंकि ओबाके के पास एक स्पेशल एबिलिटी है, वो मतलब 90% ऑफ द टाइम तो फिंगरप्रिंट्स देगा, वो शायद डिफिकल्टी पे डिपेंड करता है बात। मतलब कभी कभी समझ लो फिंगरप्रिंट नहीं देगा और थोड़ी देर बाद फिंगरप्रिंट मिल जाए तो तुम पता लगा सकते हो कि वो बाकी है, ठीक है, वो बाकी अपने फिंगरप्रिंट हाइड कर सकता है। और इवेंट जीरो क्योंकि उसमें होता है हंट भी जीरो है, टोटल हंट ड्यूरेशन भी जीरो की हंट होता नहीं। फेवरेट रूम पूरा 28 मिनट ये फेवरेट रूम है, 11 रूम ये बाहर रोम करके जाके उंगली करके आ रहा था हर जगह। नूब बोन लोकेशन भी यहाँ पे दिखाता है, वो मैच खत्म होने का तो फर्क नहीं पड़ता कि नर्सरीज हमने बोन उठाई थी। डोर्स मूड, डोर्स इसने इतनी भाई 41 टाइम्स डोर मूव किया है इसने, एक बार लाइट ऑन की थी इसमें, एग्जैक्ट तुमको से मिलेगा ऑब्जेक्ट यूज ऑब्जेक्ट मूड। तो ये था फाइनली। अब मैं सोच रहा हूँ शायद हो चुका है। इसमें मैं कस्टम डिफिकल्टी पे खेल रहा हूँ अभी 3.4 मल्टीप्लायर, इसमें हम बहुत सारे चैलेंजेस कर सकते हैं भाई। 24 मल्टीप्लायर है, अपोकलिप्स चैलेंज है, वो पता नहीं मैं कभी करूँगा कि नहीं। मोस्ट डिफिकल्ट गेम होगा वो अगर कभी किया है तो बहुत मार पड़ेगी उसमें। हाँ मैं उसमें बता देता हूँ वो सैनिटी कितना वो रहता है कस्टम में। मैं एक मिनट, मेरे बना हुआ एक डिफिकल्टी, ये वाली में मेरे को अभी उंगली नहीं करनी है। वेट, अनदर वन कैसे बनाएंगे, कहाँ से बना सकते हैं? हाँ एडिट, ओके यहाँ पे है ना मैं प्रीसेट, प्रीसेट चलो ठीक है अभी मैं इसमें करता हूँ, सेव नहीं करूँगा। तो प्रोफेशनल पे सैनिटी कितना होता है? सैनिटी पे रिस्टोरेशन 30 है प्रोफेशनल पे, ठीक है, और इंटरमीडिएट पे 35, एमेच्योर पे 40, वो सही बोला था मैं, और प्रोफेशनल का 25 बोला था, लेकिन नाइटमेयर पे 25 है। तो मुझे, मुझे यही बताना था, बाकी तो सब ठीक है, ये मैं बाद में फिर से देख लूँगा। 552 लेवल है बाय द वे मेरा, तो अगर तुम लोग खेलना भी चाहते हो तो ज़रूर बताना यार, मैंने डायरेक्ट लीव कर दिया है। हाँ तो सब गेम्स भी मैं इसके होस्ट कर सकता हूँ। अब देख लो भाई वो डॉट्स और ये वाली क्लिप यार, मतलब या उसके पहले आ गई थी, चलो ठीक है कोई भी एक टाइम पे रहेगा, देखना भाई पूरी वीडियो। चलो अब ठीक है, बाय, लाइक शेयर सब्सक्राइब।
गेमिंग कर देना
क्या हगारो बे, डॉट्स डॉट्स डॉट्स, ओए क्रूसिफिक्स फोटो, ओए मैं जला हुआ क्रूसिफिक्स भी ले जाऊंगा बाहर।
डॉट्स
वैसे फ्रीजिंग तो दिख रहा है। Where are you, are you here, are you close?
फ्रीजिंग तो हंड्रेड परसेंट।
हाँ ठीक है इधर ही है।
नहीं मुझे लगा मुझे
हो गया हो गया हो गया, चलो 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 भागो भागो। ए रखते ही चल दिया,
जल्दी तुरंत।
यूवी कर दो। ओ भाई
ये रही।
फ़ोन मिल गई है ना?
मैं कर रहा हूँ अपने लाइफ smudge. Done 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 done, लो फोटो लो फोटो लो, चलो नीचे नीचे नीचे। भाई इन्होंने भी कर दी यार।
कौन? कप्तान डर्ड।
ओए और ये रूम है, ओ भाई सेम रूम, और फ्रीजिंग भी लगा मेरे को, फ्रीजिंग भी है।
यही रूम है।
फ्रीजिंग फ्रीजिंग।
हाँ
हाँ फ्रीजिंग भी है, फ्रीजिंग भी है।
चलो।
Freezing freezing.